हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे कि आपका इंस्टाग्राम अकाउंट फेसबुक से लॉगिन हो रहा है। हाँ फ्रेंड्स, आप जब भी इंस्टाग्राम को लॉगिन करने जा रहे हो तो कंटिन्यू एज फेसबुक यानी कि फेसबुक से इंस्टाग्राम लॉगिन हो रहा है, तो आपको इसको हटाना है, यानी कि फेसबुक से इंस्टाग्राम आपको लॉगिन नहीं करना है, आपको ये हटाना है, डिस्कनेक्ट करना है। तो वो कैसे करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ताकि आप जब भी इंस्टाग्राम को लॉगिन करो तो आप इजीली अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सको। यानी कि ये जो अभी आपका कंटिन्यू एज फेसबुक से लॉगिन हो रहा है, यानी कि इंस्टाग्राम ओपन हो रहा है, तो इसको हटाना है। तो उसके लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। हेलो, मेरा नाम है फहद और आप सभी का मेरी यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आपने अभी तक मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आइए फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसका पूरा के पूरा सॉल्यूशन मेरे पास है, इसलिए आपको वीडियो को एंड तक देखते रहना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, कंटिन्यू एज आपका जो भी फेसबुक अकाउंट है वो आपको यहाँ पर कर देना है, यानी कि आपका जो भी फेसबुक का अकाउंट है उससे आपको इंस्टाग्राम को लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ हम इसको लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने अपना इंस्टाग्राम अकाउंट जो भी है वो यहाँ पर मैंने लॉगिन कर लिया है। अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि आपको किस तरह से इसको हटाना है। तो यहाँ से सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ये जो थ्री लाइन दिख रही है इंस्टाग्राम में उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आपको अकाउंट वाले ऑप्शन में आ जाना है। यहाँ पर ये जो अकाउंट वाला ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है, शेयरिंग टू अदर ऐप्स, तो उस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर आ जाओगे, यहाँ पर आपको सबसे पहले फेसबुक और आपका जो भी फेसबुक का नेम है, यूज़र नेम, वो यहाँ पर आ जाएगा और उसके राइट साइड में ब्लू कलर का एक टिक होगा। तो इस वाले जो भी आ जाएगा, इसका मतलब ये है कि आपका फेसबुक का अकाउंट इंस्टाग्राम के साथ लॉक कनेक्ट है। तो आपको इसको डिस्कनेक्ट करना होगा। उसके बाद आपका ये जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपके जो भी फेसबुक अकाउंट है, फेसबुक का पेज है, वो सब यहाँ पर आ जाएगा। अब आपको मान लीजिए कि इसको हटाना है तो आपको यहाँ पर अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
उस पर क्लिक करने के बाद आपका जो भी इंस्टाग्राम अकाउंट फेसबुक के साथ लॉगिन है वो यहाँ पर आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपका फेसबुक अकाउंट यहाँ पर आ चुका है। अब आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर रिमूव फ्रॉम अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपका इंस्टाग्राम और फेसबुक दोनों डिस्कनेक्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपका इंस्टाग्राम फेसबुक के साथ टोटली डिस्कनेक्ट हो चुका है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपका जो भी इंस्टाग्राम का सारे अकाउंट सेंटर से आपका इंस्टाग्राम और फेसबुक डिस्कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जब भी आप इंस्टाग्राम को लॉगिन करोगे तो कंटिन्यू एज फेसबुक नहीं आएगा। तो यहाँ पर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलता हमारा नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।